गुद मॉनिंग बच्चो ग्लास नाइन एक्सरसाइज 2.1 आज हम इसका प्रशन 4 करने जा रहे हैं निम्न बहुपदों में बहुपद की घात लिखिए बहुपद की घात निकालने के लिए बच्चो आप एक बार मेरा पिछला वीडियो देखेगा जिसमें हमने देखे बहुपद की घात का मतलब होता है चर की सबसे बड़ी घात यह आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा वहां से आप जरूर इसको देखिए और सबसे बड़ी घात चर क्या है इसमें एक्स यहां एक्स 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 है इसकी चर तो चर की सबसे बड़ी एक्स की सबसे बड़ी घात यहां एक्स की पावर है चार यहां एक्स की पावर है तीन यहां है दो यहां है जीरो तो सबसे बड़ी घात है चार तो यह एक्स की घात की सबसे बड़ी पावर तो आएए अब हम अपना यह फ्रश्न देखते हैं इसमें है निम्न बहुपदों में बहुपद की घाथ तो सबसे पहादे 5 x की पावर 3 प्लस 4 x की पावर 2 प्लस 7 x तो इसमें आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि x की पावर यहां है 3 यहाँ है 2 यहाँ है 1 यहाँ कुछ ने लिखा यानि 1 लिखा है तो X की सबसे बड़ी पावर होगी यह 3 और यही इस बहुपद की घात होगी तो बहुपद की घात कितनी आ गई 3 यहाँ देखे यह है 4 माइनस Y स्केर यहाँ तो Y है ही नहीं इसका मतलब Y की पावर है 0 यहाँ पर और यहाँ है Y की पावर 2 तो Y की पावर 0 Y की पावर 2 0 2 बड़ा क्या है 2 यही 2 जो है यह इस बहुपद की घात होगा तो बहुपद की घात आ जाएगी 2 अगले में देखे यह है 5 T माइनस रूट 7 यहाँ पर तो T है ही यदि नहीं है इसका मतलब है T की पावर होती है 0 ठीक है और यहाँ है T T अब के साथ कुछ नहीं लिखा इसका मतलब लिखा है 1 किसी नंबर की कोई पावर नहीं है इसका मतलब उसकी पावर है 1 तो 5 T की पावर 1 और T की पावर 0 इसमें से बड़ा है 1 तो जो इस बहुपत की घात होगी वो होगी ये 1 ये लिखा नहीं था 1 हमें खुद समझना है कि 5 T का मतलब है T की पावर 1 और यहां देखें यहां है माल पास 3 ठीक है बच्चो यदि इसके साथ कुछ भी X, Y, Z कोई चर नहीं है तो आप कोई भी चर होता है यहां Y लिखते तो Y की पावर 0 A लिखते तो A की पावर 0 तो हमें A, B, C से मतलब नहीं है हमें मतलब है इस से ठीक है तो इस बहुपत की घात कितनी है इस बहुपत की घात कितनी है 0 है यह लिखने की जरूरत नहीं है यह सिरफ आपको समझाने के लिए है ठीक है बच्चो तो इस प्रकार से हम बहुपत की घात प्राप्त कर सकते हैं